ब्रिटेन के सरकारी media channel British Broadcasting Corporation यानी कि बीबीसी के एक पत्रकार पर एक नाबालिग के शोषण का आरोप लगा है। आरोप यह भी है कि दुनिया भर में 40 भाषाओं में खबरें प्रसारित करने वाले बीबीसी ने करीब तीन महीने तक अपने इस पत्रकार पर कोई एक्शन नहीं लिया। कई सालों तक नाबालिग लड़कियों से उनकी नग्न तस्वीरें खरीदने वाले बीबीसी के इस पत्रकार को आरोप सिद्ध होने पर जेल भी हो सकती है। मामले की जोर पकड़ने के बाद आखिरकार बीबीसी ने अब अपने इस पत्रकार को सस्पेंड कर दिया है। ऐसा करने में बीबीसी को करीब तीन महीने का टाइम भी लग गया। बीबीसी को शायद इस फैसले को लेने में इतना समय इस वजह से लग गया क्योंकि इस बीच उसे भारत के लोकतंत्र के नाम पर प्रोपेगेंडा भी बनाना था। दुनिया को ये बातें तब पता चली जब बीबीसी के पत्रकार के खिलाफ पिछले बृहस्पतिवार को एक टीनेजर लड़की की मां ने बीबीसी के पत्रकार पर यह आरोप लगाए। इस पर ब्रिटेन के ही समाचार पत्र The Sun ने खबर प्रकाशित की है। इस नाबालिग की मां ने दावा किया है कि बीबीसी के इस पत्रकार ने उसकी बेटी को तीन सालों में पैंतीस हजार पाउंड यानी कि करीब सैंतीस लाख रुपए दिए और इसके बदले वो उसे नग्न तस्वीरें देती थी। इस पत्रकार ने उस लड़की को तब पेमेंट करना शुरू करी थी जब वो सत्रह साल की थी और अभी उसकी उम्र बीस साल की है। सोचिए कि ये ब्रिटिश साम्राज्य का वही बीबीसी है जो कि टीवी लाइसेंसिंग के कठोर कानूनों से अपना पैसा बनाता है। यदि आप इस बारे में नहीं जानते हैं तो आपको बता दें कि लोगों से जबरन पैसा वसूल कर बीबीसी का रेवेन्यू निकलता है। हाल ही में इस बीबीसी ने भारत में 40 करोड़ के टैक्स चोरी की बात को खुद ही स्वीकार करा है। इसी साल मार्च के महीने में इसी बीबीसी ने अपने एक नामी पत्रकार गैरी लिनेकर को एक ही दिन में सिर्फ इस बात के लिए सस्पेंड कर दिया था क्योंकि गैरी ने ब्रिटिश सरकार की तुलना नाज़ियों से कर दी थी। इस लड़की की मां का ये कहना है कि बीबीसी के पत्रकार ने जो रुपए उनकी बेटी को दिए थे उससे उनकी बेटी ने ड्रग्स खरीदे। The Sun अखबार की माने तो इन पैसों से वो लड़की कोकेन खरीदा करती थी। अगर बीबीसी का ये पत्रकार उनकी बेटी को पैसे भेजना बंद नहीं करता तो हो सकता था कि उनकी बेटी की मृत्यु हो जाती। पत्रकार ने उससे सिर्फ तस्वीरें नहीं खरीदी बल्कि उसका शोषण भी किया। जब The Sun ने इस मामले को उठाया तो बीबीसी के पत्रकार ने कई बार पीड़िता को फोन करके भी परेशान किया। ये सारे आरोप बीबीसी के इस पत्रकार पर मई के महीने में लगे, लेकिन इसे सस्पेंड करते करते जुलाई आ गया है। आरोप लगने के बाद भी बीबीसी उसके इसके एक महीने बाद तक शो करवाता रहा और तभी पीड़ित परिवार ने मीडिया में इस बात को रखने का फैसला लिया। इस पत्रकार पर एक्शन लेने की बात पर बीबीसी की कल्चर एडिटर कैटी राजल का ये कहना था कि पीड़िता के परिवार ने उनके साथ ठीक से रिस्पॉन्स नहीं किया, इस वजह से उन्हें एक्शन लेने में देरी हुई। पीड़िता नाबालिग की मां ने जब The Sun न्यूज़पेपर को इस बारे में बताया और ये खबर प्रकाशित हुई, उसके बाद ही बीबीसी ने अपने इस मेल स्टाफ को आखिरकार निकाल दिया और अपना स्टेटमेंट भी जारी किया जिसमें उन्होंने ये लिखा है कि उन्हें सबूतों को देखने में समय लग गया था और कुछ नए आरोप भी इस पर लगे हैं। आपको बता दें कि बीबीसी दुनिया के सबसे पुराने और बड़े मीडिया हाउसेज में से एक है और इसकी पूरी दुनिया में करीब पैंतीस हजार कर्मचारी हैं।
देखते रहिए the pamphlet.